आज शाम दिल्ली पहुचेंगे सियम त्रिवेंज सिंग रावत कल से दिल्ली में चुनाव प्रचार को रेकर रेलिया करेंगे पांच फरवरी तक दिल्ली में करेंगे चुनाव प्रचार तो दिल्ली में 30 सीटों पर उत्राखंट निवासियों की है संख्या धन सिंग रावत और मदन कौश्रिक पहले से ही दिल्ली में कर रहे हैं प्रचार और इसी को देखते हुए आज शाम को दिल्ली पहुंचेंगे उत्राखंट के मुख्यमंत्री त्रवेन सिंग रावत तो पहले सही धन सिंग रावत और मदन कौशे का दिल्ली में कर रहे हैं चुनाव प्रशार और SMA सीम त्रिवेंज सिंग रावत भी दिल्ली पहुंचने वाले हैं दिल्ली में चुनाव में ताकत जोकिंगे बैक टू बैक कई रैलियों को भी संबोधित करेंगे जनता से रूबरू होंगे तो पांच फरवरी तक रैली करते नज़र आएंगे सीम त्रिवेंज सिंग रावत तो त्रिवेंज सिंग रावत दिल्ली पहुंचने और इस कबर प जी अमित आपको मेरी आवाज आ रहेंगे और इस बीच लगातार दिल्ली विधान सभा का चुनाव परचार करेंगे और कल के गरम बात करें तो कल रिसेंटली उनकी तीन रैलियां यहां पे रखी गई हैं पहली रैली जो है वो चांदी चौक में इसके बाद महरोली में तीसरी रैली जो है वो दिल्ली के साथ फुटा रोड के जो छोटा राम निला मैदान है उस जगह पे है तो जाहिर तो पे उत्राखंड के काफी लोग जो है वो खास तोर पे दिल्ली में बसे हुए हैं पहले से ही पार्टी बेस्ट जो है उन लोगों को टार्गेट किया गया उन सभी जगेओं पे सीम की रैलिया लगाई गई है इससे पहले दो कैबिनेट मंत्री यहां पे पहले से ही मौजू जो कि लगातार दिल्ली विधान सभा का चुनाव प्रचार कर रहे हैं जैसा कि बीजेपी का एजेंडा है कि कम से कम लगबग 15,000 छोटी बड़ी सभाएं जो हैं वो दिल्ली में 6 तारीक तक आयो जी थो नहीं है क्योंकि 6 तारीक चुनाव प्रचार का आखरी दिन है और ऐ आज खुद उत्राखंड के सीम तुर्बेन सिंग रावत दिल्ली आ रहे हैं जी बिल्कुल अमीत इससे तो साफ जाहिर है कि बीजेपी बड़े चेहरों को इस्तमाल कर रही है दिल्ली के चुनाव में के लिए अचक साफ तर पर इस्टार प्रचार कोंगी जो सूची है उसमें भी खास तौर पर जितने भी सीम है दिल्ली प्रदेश प्रदेश वीज़ेपी सासित-इड्य को सभी मुख्य मंध्यों कावंतृत्व किया गया प्रदेश अद्यक्षों को मंत्रित किया गया यह तक कि जो कैमिनेट मंत्री या राज्य जिनका अपना एक अलग कहीं न कहीं पहचान है उन सभी को यहां पर आमंत्रित किया गया और बीजेपी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि किस तरह चुनाओं में बलत बनाए जिस तरह से पिछले सर्वे के दौरान जो पहले सर्वे में बीजेपी पिछड़ती नज में और अब उत्राखंड के खास्तोर पर उत्राखंड के तमाम नेताओं को इस क्रम में लगाया गया है चाहे वो कैपरेट मंत्रियों चाहे मुख्य मंत्रियों और यही बड़ी वज़े है कि उत्राखंड सीम जो है वो पांच दिन तक अपने आवास जो एक लाल किला से बी संपर्क करेंगे और खास तोर। उत्राखंड के पर उत्राखंड के तमाम चाहे वो परवती आलागों के रहने बालुइं चोटी-चोटी कमेटियों के लोग उन सभी लोगों से वो अपने आवास पे भी मुलाकात करेंगे और जाजा के भी कई नुकर समाय operating कर ने है कि आखिर कारे काम आदमी पार्टी से संगस्ट करने के लिए बीजेपी की इतनी बड़ी लॉबी जिसे दिल्ली में बीजेपी आमंत्रित कर रही है जी बिल्कुल अमित आपने बिल्कुल सही कहा कि बीजेपी के कुछ बड़े चैरे हैं जनका वो इस्तमाल कर रहे हैं और वैसे बीजेपी की कई रालिया होनी है पर देखना दल्चस्प होगा कि बीजेपी किन मुद्दो को लेकर जणता के सामने रूबरू होती है बहुत बहुत शुक्रिया अमित तमाम जानकारी के लिए